अब विष्णु राज का बचना हुआ मुश्किल। नमस्कार दोस्तों, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel जिसका नाम है Madhulika uprbl। आज मैं आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी जानकारी देने वाली हूँ। बस अभी अभी जस्ट मैंने देखा एक वीडियो, विष्णु राज का मुश्किल हुआ है बचना। विष्णु राज के केस में फाइनल हो गया कि विष्णु राज ने ही सब कुछ किया है। विष्णु राज खुद अपने मुंह से कबूल लिए हैं कि मैंने ही सब कुछ किया, मेरा ही किया धरा है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika uprbl। Please दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, जैसे आपको मालूम है, इस समय विष्णु राज जी जेल में है और विष्णु राज की 28 तारीख की डेट थी और 28 तारीख को विष्णु राज का जैसे मामला आया सामने, विष्णु राज रो रहे हैं बहुत ज़्यादा। एक पिता अपने बेटे के लिए रो रहा है, बेटे से मिलने के लिए गुहार लगा रहा है सबसे कि मुझे मेरे बेटे से एक बार मिलाया जाए। तो दोस्तों, एक मिनट सीटी बंद कर। गुहार लगा रहा कि मेरे बेटे को मिलाया जाए मुझसे एक बार, तो कम से कम मैं बेटा देख ही लूं, क्योंकि तीन मंथ हो गए उसने अपने बेटे के दर्शन नहीं किए। चौथा मंथ हो गया जब से मालती गई इस दुनिया से, तब से विष्णुराज ने एक बार भी अपने बेटे से नहीं मिला। और विष्णुराज अपने ससुर जी से, यानी विष्णुराज के जो भाई हैं महादेव, विष्णुराज के ससुर से यानी मालती के पिता से वो हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं कि तुम एक जिम्मेदार पिता हो, तुम भी चार बच्चों के बाप हो और तुम्हें पता है, तो हो सके या फिर कैसे भी करके बच्चे को मिलाइए उनसे। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से जानना चाहती हूँ कि विष्णुराज को युवराज से मिलना चाहिए कि नहीं, एक बेटे को अपने बाप से मिलवाना चाहिए कि नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, यहाँ ये भी कहा जा रहा है कि जो विष्णुराज हैं, विष्णु विष्णुराज के ससुर का कहना है कि विष्णुराज ने ही सारे षड्यंत्रों का जड़ सिर्फ विष्णुराज है। विष्णुराज ने सब कुछ किया। उनके पिता का कहना है कि ठीक है, विष्णुराज कहता है मैं निर्दोष हूँ, मैंने ये नहीं किया, तो उनके पिता का कहना अगर विष्णुराज ये सब नहीं करता तो जितनी टाइम पे मालती जब स्टूडियो में लटकी हुई थी उस समय का वीडियो क्यों नहीं बनाया? वीडियो बनाना चाहिए, उस समय दिखाना चाहिए कि ये देखिए ये वीडियो है, इसमें मालती लटकी हुई है। और फिर विष्णुराज कह रहा कि पुलिस प्रशासन ने खोला है मालती को, तो वो कह रहा कि मालती के पिता का कहना, अगर पुलिस प्रशासन भी खोली होती ना तो कम से कम उस पुलिस प्रशासन से लिखवा के लाइए कि हाँ मालती को नीचे हमने उतारा। तो विष्णु राज ऐसा कुछ नहीं किए तो ये ज़ाहिर होता है कि विष्णु राज ने ही मालती को मतलब मारा गया है, मालती ने खुदकुशी नहीं की है, ऐसा लोगों का कहना है और ऐसा मालती के पिता का भी कहना है। और जो विष्णु राज के जो महादेव हैं, महादेव यानी भाई जो आरोप लगा रहे हैं कि मालती के पिता जो हैं युवराज ये विष्णु राज और मालती से नाराज़ रहते थे, तो उन्होंने बताया ऐसा कुछ नहीं है और कहा गया कि वो शादी में नहीं शामिल थे। तो दोस्तों, जब मालती और विष्णु राज की शादी हुई थी तो मालती की माँ उसी समय ख़त्म हुई थी, दिसंबर में उसकी माँ ख़त्म हुई थी और इधर विष्णु राज की नानी ख़त्म हो गई थी, जिसकी वजह से इनकी फैमिली ने कहा चलो ठीक है एक साल बाद, क्योंकि जहाँ किसी की मृत्यु हो जाती दोस्तों तो फिर मतलब कोई वो नहीं होता, कोई शुभ काम में नहीं हो सकते। तो ये लोगों ने एक साल तक शादी को टालने की बात की थी, मगर ये विष्णु राज और MaltiChauhan ने नहीं माना और जाके मंदिर में शादी कर ली। जब मंदिर में शादी कर ली उस समय जो विष्णु राज के ससुर यानी MaltiChauhan के जो पिता थे वो उस समय बाहर गए थे ड्यूटी मतलब मेहनत मजदूरी करने, और वो चंडीगढ़ में जॉब करते हैं, जैसे कि आपको मालूम है, क्योंकि अभी कुछ जब अभी MaltiChauhan की जब शादी हो गई थी उसके बाद ये लोग चंडीगढ़ गए थे और वहाँ से वैष्णो देवी भी गए थे। वहाँ का वीडियो हो, उन्होंने रूम नंबर भी बताया, मकान नंबर कि इस मकान का वीडियो है, क्योंकि जब विष्णु राज गए थे वहाँ भी इनके दोस्त बहुत सारे निकले थे। फ्रेंड फॉलोइंग इनकी बहुत ज़्यादा है, जैसे आपको तो मालूम ही है। तो दोस्तों विष्णु राज का, विष्णु राज के ससुर का यह कहना है यानी मालती के पिता का, कि ये लोगों ने शादी की थी, मगर मेरा छोटा बेटे को मैंने कहा था कि तुम जाओ इनके साथ में रहना और जो भी लेन देन की बात है वो मैं बाद में करूँगा। तो इनके कहने का मतलब है कि इनको मैंने दहेज नहीं दिया, जिसकी वजह से ये मालती के साथ ऐसा किए। अगर मालती खुद करती तो ये उसका वीडियो क्यों नहीं बनाए थे। तो वहीं पे इनसे पूछा गया कि क्या अब विष्णु राज ऐसा कोई वीडियो दिखाते हैं कि मालती लटकी हुई है या कुछ ऐसा, तो आप मानते हैं? तो वो ये कह रहे हैं कि अब क्योंकि मोबाइल का ज़माना है, एडिटिंग का, एडिट करके किसी का कंप्यूटर से किसी की चेहरे का किसी का लगा सकते हैं, तो अब तो ये सब हम मानने के लिए नहीं तैयार हैं। और विष्णु राज को कहा जा रहा है हेपेटाइटिस क्या ऐसे कुछ हो गए जो बहुत ज़्यादा गंभीर होती है, जिसकी वजह से विष्णु राज जेल में है। और विष्णु राज ने अपने बेटे से मिलने की गुहार लगाई जनता से। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि विष्णु राज का जो बेटा है विष्णु राज से मिलना चाहिए कि नहीं? दोस्तों एक तरफ तो एक पिता है अपने बेटे के लिए तड़प रहा, और दूसरी तरफ एक पिता वो भी है यानी मालती के पिता, वो भी एक पिता जो है अपनी बेटी को इंसाफ के लिए तड़प रहा कि हमारी बेटी को इंसाफ मिले, मगर उसे इंसाफ नहीं मिल रहा। विष्णु राज का जेल से निकलना मुश्किल है। कहा जा रहा है विष्णु राज की तबीयत ज़्यादा दिन का दिन ज़्यादा खराब होने की वजह से विष्णु राज हॉस्पिटलाइज हैं। उनको जो भी ज़रूरत रहती है उनका भाई जो है वो दे के आता। उनकी भाई की एक बात तो मुझे अच्छी लगी कि एक पिता जो है अपने बेटे से, क्योंकि भाई बेटे की इसमें कोई गलती नहीं, बेटे से पिता को अलग किया जा रहा, मगर हाँ विष्णु राज ने जो किया वो अच्छा नहीं किया। मालती के पिता का कहना है कि विष्णु राज ने ही ज़बरदस्ती की थी और जहाँ ये शादी की बात आई कि मालती यहाँ आके शादी कर लेती, तो मालती ने खुद जाके शादी नहीं की थी, क्योंकि विष्णु राज जो है जिसकी वजह से दोस्तों जो MaltiChauhan की शादी हुई थी। और जो कहा जा रहा है कि ये नाराज़ हैं, तो वो बता रहे हैं कि मैं नाराज़ नहीं हूँ, क्योंकि जब मालती मालती इस दुनिया से गई उसके छः महीने पहले ही मैं मालती के घर गया था, मैं बेटे के उसमें अगर मैं नाराज़ होता तो मैं अपनी बेटी से कभी नहीं मिलता। एक मतलब कहते हैं कि एक तो वो इंसान ऐसे ही परेशान और उसको चारों तरफ उलझाया जा रहा। तो दोस्तों ये बात तो सही है, विष्णुराज के जो ससुर हैं उनका ये कहना है, यानी मालती के पिता का कहना है कि मैं बेटे से युवराज को मैं मिलवा दूंगा उनसे, विष्णुराज से, मगर इस वजह से नहीं मिलवाना चाहता हूँ क्योंकि युवराज तो झूठ में झूठ, झूठ में झूठ पुल बांधता। हाँ, उन्होंने कहा कि अगर मेरा वकील कहेगा कि तुम मिलवा दो तो मैं मिलवा सकता हूँ। तो देखो यहाँ पे विष्णुराज की गुहार है अपने बेटे से मिलने की। तो दोस्तों यहाँ मैं भी चाहती हूँ कि विष्णुराज एक बार अपने बेटे से मिले। देखो बेटे की इसमें कोई गलती नहीं है, जो गलती है विष्णुराज की है, तो बेटे को क्यों सजा दी जा रही? उसका हक है अपने बेटे में उसको मिलने देना चाहिए। और रही बात कानून की, कानून उसको क्या करेगा, कानून न्याय देगा कि नहीं देगा, कि उसके साथ ये करेगा कि वो करेगा, ये सब डिपेंड करता है प्रशासन के ऊपर। ये प्रशासन तय करेगी, कोर्ट तय करेगा कि विष्णुराज को क्या सजा मिलनी है क्या नहीं। मगर हाँ, विष्णुराज अगर कह रहा है कि मुझे एक बार अपने बेटे से मिलने दो, मुझे गले लगाना है, क्योंकि तीन महीने हो गए, चौथा महीना चालू हो मालती को गए हुए, वो परेशान है अपने बेटे के लिए, तो बेटे से मिलने देना चाहिए था। दोस्तों आप लोग क्या चाहते हो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और विष्णुराज के जो नाना है जो जिन्होंने विष्णु राज को पाला पोसा, विष्णु राज ने अपनी एक जब मालती थी उस दुनिया में तब उन्होंने वीडियो बनाया था कि मेरे माँ बाप तो मुझे जन्म दिए हैं, मगर मैं अपनी नानी और नाना को ही मेन कहते नहीं है वो देवती और यशोदा वाली बात कि देव, देवती तो जन्म दी थी मगर यशोदा जो है पालती है, वैसे ही मेरी नानी मेरे लिए माँ के समान थी, नानी माँ थी वो, और वो मुझे पाली पोसी थी। तो इसीलिए विष्णु राज के जब नाना मिलने गए, वो बोले कि मैं आज तीन मंथ बाद विष्णु राज से मिला हूँ, मगर मेरी आंखों में सिर्फ आंसू थे। और विष्णु राज के भाई का कहना है अगर विष्णु राज गलत होते तो मैं कभी नहीं उसका साथ देता, महादेव का यह कहना है। तो दोस्तों यहाँ विष्णु राज के ऊपर शक हम लोगों का क्यों जा रहा, क्योंकि जब वो पंखे से लटकी हुई थी मालती, तब विष्णु राज ने कोई वीडियो नहीं बनाया और विष्णु राज ने कहा पुलिस, हाँ मानते उस टाइम पे जब वो वैसी सिचुएशन होगी तो दिमाग नहीं काम करता कि वीडियो बनाऊं कि क्या बनाऊं कि क्या करूं, मगर कुछ लोग तो ऐसे होते ना जो साथ में रहे होंगे, उनका तो दिमाग चलता रहा होगा कि चलो वीडियो बना लूँ, ये कर लूँ। इसीलिए मालती के पिता का कहना है कि मालती को पहले दिखाया गया कि मालती, बताया गया कि मालती ने स्टूडियो में लगाया। आज मैंने उनका एक वीडियो देखा, उन्होंने बताया कि मालती ने स्टूडियो से लटकी हुई, फिर उसके बाद बताया गया कमरे में, और फिर जब ये लोग गए तो मालती की मालती की जो लाश थी वो बरामदे में लेटी हुई थी, उसको बरामदे में लिटाए हुए थे ये लोग। तो विष्णु राज के पिता का तो विष्णु राज के पिता तो वैसे भी मेहनत मजदूरी करते, वो उनको तो इस मामले से लेना देना है नहीं, मगर मालती के जो पिता हैं वो कहते हैं कि मेरी बेटी थी और मेरी बेटी कह रही थी मुझसे कि मुझे कुछ दिन के लिए यहाँ छोड़ा जाए, मगर ये विष्णु ने माना नहीं, उसे ज़बरदस्ती लेके गया, अपनी जाल में बिन के ले गया। अगर मालती को यही सब करना होता तो मालती उसके साथ ही नहीं जाती। विष्णु राज ने ही चाल चल के ही मेरी बेटी का जान लिया। उनका कहने का मतलब है कि मालती की हत्या की गई, ना कि मालती ने खुदकुशी की। अगर विष्णुराज ऐसा न किए होते तो आज जेल से बाहर आते।